पुर्मिंदस्ट्री के सेतारों के बीच फिलहाल साल का ये अखरी महीना बेहद ही दर्द भरा है तकलीप देहें ये इस वक्त मौसमी चटरजी के लिए घर पर तुफान जैसा एक दुख मन रहा है और वो दुख बिहद ही जादा शब्दों से बया नहीं किया जा सकता इतना तकलीप देहें अपनी आखों के सामने अपनी संतान को दुनिया चूर कर जाते देखना इससे दुखत कुछ नहीं है लेकिन इस दुख से गुजर रही है अब मौसमी चटरजी और इस दुख को कोई भी नहीं कर सकता है कम एक मा को अपनी संतान के जगा किसी और को कैसे कोई दे सकता है कैसे उस दुख को कोई खम कर सकता है नमस्कार देख रहे हैं आप नेक्ष्ट नाइन नियूज दर्शको आज हम मौसमी चटरजी की बेटी के बारे में तो बात करेंगे इसी की साथ साथ हम आपको बताएंगे और मिंदस्ट्री ने इससे पहले और भी तमाम सितारे रहें जिन्होंने मौसमी की तरह इस तो खोज छेला है आज मौसमी जिस तकलीव से गुजर रही है इस तकलीव से गुजर शुकी हैं फिल्म के कई कलकार तो चाहे वो आशा भोसने हो, कबीर बेदी हो, शेखर सुमन हो या फिर महबूद इन सभी सितारों ने अपनी संतान को होया है संतान को होने का दुख सहा है और उस दुख को आस्ता कोई भी कम नहीं कर पाया इस वक्त मौसमी चटरजी के दर्द को कम करना नामुम्किन है क्योंकि अपनी बेटी को 45 की उमर में जिंदगी के चंग में दिन रात अस्पताल में लड़ते वे देखती थी मौसमी बेटी से मिलने के लिए तरसते थी मौसमी लेकिन मौसमी के साथ फिलहाल इस दुखद घड़ी में सिर्फ और सिर्फ तनहाई है संतान को हो देने का दर्द है जिसका सामना मौकेली कर रही है आईए चांते हैं हम ऐसी दुखद घड़ी आखिर कौन कौन से सितारों की घर मौसमी से पहले आईटी देखी रिपोर्ट कि अवाईटी बड़ी देखी जिसका साथ प्रट तनहाई प्रट नहाईए लिएमा समय साथ खिखदायपी प्र Élवबी में प्रप्राइब जो प्रप्राइब नहीं जागा जा जब कि अगया है झाल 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 सामने से छोड़ जाते सबी कुछ को नहीं देखना चाता लेकिन किस्मत को मनजूर कुछ और ही है और यहां किस्मत के आगे हर कोई लाचार है। फिलहाल लेंगे आपसे इजाज़त लोटेंगे ऐसे ही फुल मी दुनिया से जुड़ी ऐसी खबरों के साथ देखते रहें नेक